नमस्कार, cg news plus24 में आपका स्वागत है। सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
कौन थे काले खां जिनके नाम पर रखे चौक का बदला नाम अब भगवान बिरसा मुंडा चौक। दिल्ली के सराय काले खां चौक को अब भगवान बिरसा मुंडा चौक के नाम से जाना जाएगा। केंद्र सरकार ने बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती पर नाम बदलने की घोषणा की। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाई जा रही बिरसा मुंडा की जयंती पर बांसेरा उद्यान में उनकी भव्य प्रतिमा का अनावरण किया। गृह मंत्री ने कहा कि बिरसा मुंडा ने जल, जंगल और जमीन के संस्कार को पुनर्जीवित किया और कहा कि आदिवासियों के लिए यही सब कुछ है। वह समाज में कई प्रकार की जागरूकता लाई। अमित शाह ने कहा कि वर्ष 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भगवान बिरसा मुंडा की जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। आज ही के दिन झारखंड के एक छोटे से गांव में बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था। अगला एक साल आदिवासी गौरव वर्ष के रूप में मनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि बिरसा मुंडा की जयंती के उपलक्ष्य में 15 नवंबर 2025 तक आगामी एक वर्ष आदिवासी गौरव दिवस के रूप में मनाया जाएगा। अमित शाह ने कहा कि बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती वर्ष पर केंद्र सरकार ने सराय काले खां चौक का नाम बदलकर भगवान बिरसा मुंडा चौक करने का निर्णय भी लिया है। इस दौरान केंद्रीय शहरी कार्य एवं आवासन मंत्री मनोहर लाल खट्टर, दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना, केंद्रीय राज्य मंत्री हर्ष मल्होत्रा, सांसद रामवीर सिंह बिधूड़ी सहित कई गणमान्य मौजूद रहे। गृह मंत्री ने कहा कि बिरसा मुंडा आदिवासियों के लिए अपनी मूल संस्कृति के उद्धारक बने। उन्होंने 25 वर्ष की अल्पायु में देश के अनेक लोगों के लिए अपने कार्यों के माध्यम से इस बात की व्याख्या की कि जीवन कैसा व किसके लिए होना चाहिए और जीवन का ध्येय क्या होना चाहिए। देश में 20 आदिवासी महानायकों के संग्रहालय बनाने का फैसला। बिरसा मुंडा निश्चित तौर पर भारत की आजादी के महानायकों में से एक हैं। अमित शाह ने कहा कि धरती आबा के नाम से प्रसिद्ध बिरसा मुंडा के जीवन को दो हिस्सों में बांटकर देखा जा सकता है। पहला आदिवासी संस्कृति की रक्षा को लेकर उनकी प्रतिबद्धता है, जबकि दूसरा मातृभूमि की आजादी और इसकी रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान देने का जज्बा। अमित शाह ने कहा कि आदिवासियों ने देश भर में अंग्रेजों के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम में बढ़ चढ़ कर भाग लिया, लेकिन दुर्भाग्य से आजादी के बाद इन महानायकों को भुला दिया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2015 में 200 करोड़ की लागत से देश में 20 आदिवासी महानायकों के संग्रहालय बनाने का निर्णय लिया ताकि बच्चे इन महानायकों के जीवन से परिचित हो सकें। अब तक रांची में भगवान बिरसा मुंडा संग्रहालय, जबलपुर में शंकर शाह रघुनाथ शाह संग्रहालय तथा छिंदवाड़ा में जनजातीय स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन हो चुका है। वर्ष 2026 तक से सभी संग्रहालय भी बनकर तैयार हो जाएंगे। सरकार ने बीते 10 साल में आदिवासी क्षेत्र में विकास को रोकने और बच्चों को गुमराह करने वाले नक्सलवाद को लगभग समाप्त कर दिया है। उन्होंने कहा कि सरकार में जनजातियों के विकास के लिए सिर्फ अट्ठाईस हजार करोड़ का बजट था, जबकि मोदी सरकार ने वर्ष 2024 और 25 के बजट में आदिवासियों के विकास के लिए एक लाख तैंतीस हजार करोड़ का प्रावधान किया है। चौदहवीं शताब्दी में हुए सूफी संत काले खां। आपको बता दें कि काले खां चौदहवीं शताब्दी के एक महान सूफी संत हुआ करते थे, जो शेरशाह सूरी के समय में ही हुए थे। समय के साथ चीजें बदली। आगे चलकर मुगल शासन काल में दिल्ली स्थित इस आश्रय स्थल यानी कि सराय के साथ उनका नाम काले खां जोड़ दिया गया और इसके साथ ही ये सराय काले खां के नाम से फेमस हो गया। अगर आप दिल्ली में इंदिरा गांधी एयरपोर्ट को जाते हैं तो रास्ते में सूफी संत काले खां की मजार भी बनी है। दिल्ली में सराय काले खां दक्षिण पूर्वी के तहत आता है। सराय काले खां के आसपास के इलाके निजामुद्दीन, जंगपुरा, खिजराबाद, जंगपुरा एक्सटेंशन और लाजपत नगर हैं।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए CG news plus 24।